Hey guys, what's up? कैसे हैं आप सभी लोग? बहुत बहुत स्वागत है आप सबका आज के इस अमेजिंग से session में। हम कर रहे हैं रेशियो, प्रोपोर्शन, indices और लॉगरिथम्स, और आज इसका सेवेंथ लेक्चर लेकर मैं आपके सामने आया हूं। हम लोगों ने इस चैप्टर के दो पार्ट्स कंप्लीट कर लिए हैं, रेशियो कंप्लीट हो गया है, प्रोपोर्शन कंप्लीट हो गया है, and now we going to be starting with indices from today. तो जितने भी स्टूडेंट्स यहाँ पर नए हैं, ये मेरे बारे में कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन है जिसको आप लोग देख सकते हो। ये मेरा शेड्यूल है दिसंबर 2023 के लिए। रोज सुबह 10 बजे यहाँ पर मेरी क्लास होती है, कभी लाइव कभी रिकॉर्डेड। यूजुअली मंडेज, ट्यूसडेज और वेडनेसडेज को लाइव क्लास होती है, unless I am otherwise occupied. और थर्सडे, फ्राइडे, सैटरडे को unacademy प्लस के एकाग्रता बैच में मेरी सुबह सवा दस बजे क्लास होती है, तो इसलिए थर्सडे, फ्राइडेज और सैटरडेज को यूजुअली यहाँ पर रिकॉर्डेड क्लासेस आपकी चलती हैं, राइट। लेकिन रोज सुबह 10 बजे आपकी क्लास चलती जरूर है, राइट। तो अगर आप चाहते हो कि आप 100% लाइव पढ़ाई करो तो फिर आप unacademy प्लस का Subscription लेकर एकाग्रता बैच को ज्वाइन कर सकते हो। And if you use my code NISH10 while taking the subscription, you'll get maximum possible discount, right. बाकी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको वर्चुअल लाइब्रेरी का भी लिंक मिल जाएगा, जहां से आप मेरे पुराने सभी सेशंस को एक्सेस कर सकते हो। वो दिसंबर 23 के लिए एप्लीकेबल है, लेकिन लाइव नहीं है, ये रिकॉर्डेड होंगे, right. Let's get started with today's session. It's a very very interesting topic, ठीक है, और बहुत मजा आएगा indices को पढ़ने में। लेकिन शर्त मेरी वही रहेगी कि आप लोग शांतिपूर्वक सुनेंगे, आप लोग आराम से सुनेंगे, एंड ये वाला टॉपिक भी बहुत मजेदार हो जाएगा, जैसा जैसे कि बाकी सारे टॉपिक्स होते रहते हैं, है ना। So good morning Sakshi Dubey, Diksha Gaur, Aniket Nagpal, Sujal Sujal Pawar, Aryan Kumar. Sir ji आपने कहा था कि दिसंबर 21 के पेपर के एनालिसिस का session लोगे। हाँ जी चांदनी माथुर, बिल्कुल लूंगा। मैं किसी कारणवश वो उसको रिकॉर्ड नहीं कर पाया, लेकिन मैं लूंगा जरूर, ठीक है। दिसंबर 21 की पेपर का एनालिसिस, पेपर के सॉल्यूशंस डेफिनेटली आएंगे, लेकिन वो कब आएंगे उसमें थोड़ा सा टाइम लग जाएगा, ठीक है, लेकिन मैं लूंगा तो जरूर, लेना तो है ही। दिसंबर 21 का पेपर मुझे सॉल्व तो करवाना ही है आप लोगों के सामने, तो उसकी चिंता बिल्कुल मत करिए, ठीक है। ज्योति कह रही है यस सर, हम बिल्कुल शांतिपूर्वक सुनेंगे। और ये जिस जिस प्रकार की हंसी आपने इस स्टेटमेंट के बाद डाली है ना ज्योति, मुझे लग रहा है सबसे ज्यादा खुराफात आज ज्योति करने वाली है। किसी एक दिन अभिमन्यु मुझे बहुत परेशान कर रहा था और यहां पर आज मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि ज्योति परेशान करने वाली है। ऑलराइट, प्रीति दर्शानी, हाँ जी देखो सर मैं भी आ गई। अश्विनी द्विवेदी एंड सुमित यादव, बहुत बढ़िया, great great great. Good morning Raman Jain and Tarun Sharma, good morning. चलिए sir, I am sure Ajay भाई पहले से ही कह रहे हैं, I am sure सबको समझ में आ गया, बोलो निष्ठे निष्ठे निष्ठ निष्ठे, बहुत बढ़िया sir. Let's start with this chapter called indices. चलो चलोगे नहीं चलोगे, कब चलोगे? ऑलराइट, तो ठीक है, अब हम लोगों को indices स्टार्ट करना है। तो पहले तो मेरी बात बहुत ध्यान से सुनो। पुराने जमाने में पुराने जमाने में कॉम्प्लिकेटेड कैलकुलेशंस को सिंप्लीफाई करने के लिए एक टूल का इस्तेमाल किया जाता था और वो टूल है Indices. क्या बोला मैंने? पुराने जमाने में कॉम्प्लिकेटेड कैलकुलेशंस को सिंप्लीफाई करने के लिए Indices का इस्तेमाल किया जाता था। सर आज के जमाने में, आज के जमाने में एवरीथिंग इज ऑन कैलकुलेटर्स और ऑन कंप्यूटर्स, ठीक है। आज के जमाने में specially for CA students indices का कुछ बहुत ज्यादा रोल नहीं है, लेकिन क्योंकि ये हमारे सिलेबस में है और क्योंकि इससे अब ज्यादा वेटेज के मार्क्स आने लग गए हैं, let me tell you very clearly, ratio proportion indices logarithm से अभी तक on an average three to four marks के क्वेश्चंस आते थे बस, ठीक है। लेकिन जो दिसंबर 21 वाला पेपर हुआ उस वाले पेपर में रेशियो प्रोपोर्शन Indices और लॉगरिथम से 10 टू 12 मार्क्स के क्वेश्चंस आए हैं, राइट। तो ये काफी एक अच्छा स्टेप है बाय दी आईसीएआई, क्योंकि इस वाले चैप्टर में एक्चुअली चार बड़े-बड़े एरियाज हैं, रेशियो है, प्रोपोर्शन है, Indices है और लॉगरिथम्स है। तो अगर इतना सब होने के बावजूद आईसीएआई उसमें से क्वेश्चंस नहीं देता तो ये थोड़ा सा डीमोटिवेटिंग हो जाता है, students tend to leave this chapter, right, which should not be done. तो अभी आईसीएआई ने इसकी वेटेज बढ़ाना शुरू कर दिया है, तो अब Indices से, Indices से और भी ज्यादा क्वेश्चंस आप लोगों के आने के चांसेस हो गए हैं, राइट। सो हम लोग Indices को बहुत आराम से पढ़ेंगे, तीन सेशंस होंगे आज, आज अभी ये वाला session हो रहा है, फिर दोपहर को दो बजे वाला जो session होगा उसमें भी Indices होगा, और फिर कल सुबह Indices आपका खत्म हो जाएगा, ठीक है। और कल दोपहर को दो बजे वाले session में हम लॉगरिथम स्टार्ट कर देंगे, ठीक है। ऑलराइट, तो अभी Indices क्या होता है? कॉम्प्लिकेटेड कैलकुलेशंस को सिंप्लीफाई करने के लिए Indices का इस्तेमाल किया जाता था पुराने जमाने में, हो सकता है आज भी किया जाता हो, लेकिन फॉर चार्टर्ड अकाउंटेंट इसका रोल सिर्फ और सिर्फ आपको CA foundation का मैथ्स का पेपर क्लियर करवाने का है, ठीक है। तो अब मेरी बात जरा आप सभी लोग बहुत ध्यान से सुनेंगे। हम सब लोगों ने इस टाइप के नंबर्स देखे होंगे, two raise to the power seven, four raise to the power nine, two cube, three square and so on, right. हम सब लोगों ने इस टाइप के नंबर्स देखे होंगे, ध्यान से सुनिएगा, ठीक है। अब ऐसे में इस स्ट्रक्चर में ये जो नीचे वाला नंबर होता है इसको बोलते हैं बेस। इसको क्या बोलते हैं? बेस, ठीक है। और ये जो ऊपर वाला स्ट्रक्चर होता है इसको बोला जाता है पावर, ठीक है। Two raise to the power seven, मैंने लिखते लिखते भी यही बोला, two raise to the power seven, four raise to the power nine, two raise to the power three, three raise to the power two, मैंने लिखते लिखते भी यही बोला, ठीक है। अभी देखो ये जो पावर है इसका दूसरा नाम होता है एक्सपोनेंट और इसका एक और नाम होता है इंडेक्स, इसका एक और नाम होता है इंडेक्स, ठीक है। तो अगर आपके पास कोई ऐसा नंबर है, suppose two raise to the power seven करके, तो टू को बोला जाता है बेस और जो सेवन है वो या तो आप उसको पावर बोल सकते हो, या तो आप उसको एक्सपोनेंट बोल सकते हो, या तो आप उसको इंडेक्स बोल सकते हो, ठीक है। यहां पर इस वाले चैप्टर ने कूल बनने की कोशिश की, ये कायदे से इस चैप्टर का नाम पावर्स भी किया जा सकता था, ठीक, या इस चैप्टर का नाम एक्सपोनेंट्स भी किया जा सकता था, लेकिन इंस्टीट्यूट ने चुना इस चैप्टर का नाम इंडेक्सेस रखना। ठीक है, इंडेक्सेस। इस चैप्टर का नाम पावर्स भी हो सकता था, इस चैप्टर का नाम एक्सपोनेंट्स भी हो सकता था और इस चैप्टर का नाम इंडेक्सेस भी हो सकता था। लेकिन कमाल की बात यह है कि इंडेक्स का जो प्लूरल होता है वो इंडेक्सेस नहीं होता, इंडेक्स का जो प्लूरल होता है वो indices होता है। ठीक है, तो पहले तो यह समझना जरूरी है कि indices का मतलब क्या है। ठीक है, सबसे पहले हम लोगों ने रेशियो जब स्टार्ट किया था तो रेशियो का मतलब समझा था कि रेशियो होता क्या है, basically comparison of two quantities. उसके बाद हम लोगों ने जब प्रोपोर्शन स्टार्ट किया तो हम लोगों ने चैप्टर के नाम का मतलब समझा कि प्रोपोर्शन का मतलब क्या होता है। तो प्रोपोर्शन का मतलब होता है दो इक्वालिटी ऑफ टू रेशियोज, उसको हम लोग प्रोपोर्शन कहते हैं। अब जब indices पे हम लोग आ रहे हैं तो before jumping into what the chapter contains we must know what the chapter's name means, right? Chapter के नाम का मतलब क्या है। तो अब indices है क्या, बेसिकली इंडेक्स का प्लूरल है। ठीक है, तो नाउ सबके मन में कॉन्फिडेंस आ रहा होगा तो सर ये तो हम लोग बचपन से कर रहे हैं, ये तो हमें बचपन से पता है, वही तो मैं भी कह रहा हूं। ठीक है, वही तो मैं भी कह रहा हूं, two raise to the power seven, four raise to the power nine, two raise to the power three, three raise to the power two, ये सारी चीजें तो हम लोग बचपन से कर रहे हैं, राइट? तो ये वाला जो चैप्टर है ये आप लोग बचपन से कर रहे हो, आप सबको पता है। तो एक बार फिर से ये वाला चैप्टर क्या हो जाएगा आपके बचपन का प्यार से भूल नहीं जाना रे। ठीक है, तो indices क्या है, कुछ नहीं है, जो आप पावर्स में नंबर्स देखते हो तो जो पावर होती है उसी को इंडेक्स बोला जाता है, और इंडेक्स का प्लूरल क्या होता है, इंडेक्स का प्लूरल हो जाता है indices. That's it, right? The word indices is plural of index. When a number is expressed in the form of a raised to the power n, a is called the base and n is called the index or exponent or power. ठीक है, आप लोग चाहो तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा, बहुत ही अच्छी बात है। अब आइए देखते हैं आगे, integral components of a real number. ठीक है, ये बड़ा इंटरेस्टिंग है, integral components of a real number, इसको समझिएगा। पॉजिटिव इंटीग्रल पावर, ठीक है, कि अगर कोई भी एक रियल नंबर है आपके पास a और पॉजिटिव इंटीजर है n, ठीक है, तो a raised to the power n is defined as a into a into a dot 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 n times. This is common sense. अगर आपके पास 2 raised to the power 4 लिखा हुआ है तो इसका मतलब क्या हो जाता है, 2 2 2 2, यही मतलब होता है इसका, 2 into 2 into 2 into 2। ठीक है, 2 raised to the power 4 का यही मतलब होता है ना, 2 into 2 into 2 into 2। तो यही वाली चीज तो बता रहा है। A raised to the power n का क्या मतलब होगा, a into a into a into a into, ठीक है, तो अगर ये है 2 raised to the power 4 तो इसका मतलब ये हो जाएगा। अब आगे जो लाइन आने वाली है उसका मतलब भी बता देता हूं, वो होगी अगर 2 raised to the power minus four हुआ तो, अगर 2 raised to the power minus four हुआ तो इसका मतलब हो जाएगा 1 upon two raised to the power 4। ठीक है, अगर 2 raised to the power minus four हुआ तो इसका मतलब हो जाता है 1 upon two raised to the power 4, और इसका मतलब फिर से क्या हो जाएगा, 1 upon two into two into two into two.
ठीक है सर, क्या ऐसे हो सकता है one upon two raise to the power minus four? हाँ, अगर ये होगा तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, two raise to the power four. Basically अगर न्यूमरेटर में पावर नेगेटिव है तो उसको डिनोमिनेटर में ले जाओ, पावर पॉजिटिव बन जाएगी, और अगर डिनोमिनेटर में पावर नेगेटिव है तो उसको न्यूमरेटर में ले आओ, पावर पॉजिटिव बन जाएगी। It's as simple as that. Reciprocal करने पर पावर का साइन चेंज हो जाता है। क्या बोला मैंने? रेसिप्रोकल करने पर पावर का साइन चेंज हो जाता है। It's as simple as that. एक बार फिर से मैं बता देता हूं आप लोगों को, तो two raise to the power five का मतलब two into two into two into two into two. कई सारे लोग सोच भी रहे होंगे सर क्या बच्चों वाली चीज करा रहे हो, मैं क्या करूं अगर आपके सिलेबस में है तो, ठीक है। उसके बाद two raise to the power minus five, तो ये क्या one upon two raise to the power five, तो ये क्या one upon two into two into two into two into two, ठीक है। और अगर मान लो ये हुआ one upon two raise to the power minus five, तो ये क्या हो जाएगा two raise to the power minus five, यानी again two into two into two into two into two. यही है आपके सिलेबस में, तो इसमें अब मैं क्या करूं, ठीक है। चलो जी, बहुत अच्छी बात है, रेसिप्रोकल करने पर पावर का साइन चेंज हो जाता है, ठीक है। तो पॉजिटिव इंटीग्रल पावर आपने देख लिया, नेगेटिव इंटीग्रल पावर भी मैंने बता दिया। अब बात आती है जीरो पावर की, तो अगर किसी भी नंबर का पावर जीरो होगी तो वो आंसर वन हो जाएगा, ठीक है। ये रूल बस आपको याद करना है कि if two raise to the power zero होगा तो इसका मतलब वो one, two raise to the power zero is one, ठीक है। Anything raise to the power zero is one. आप कर दो two nine four three point seven five six nine whole raise to the power zero, answer is one. Anything raise to the power zero is one. बस इतना आपको याद करना। तीन चीजें हैं, positive integral power, negative integral power, और आपके पास आ जाती है जीरो पावर। तो for any real number a, a raise to the power zero is defined as one. Simple. I am sure यहां तक सबको समझ में आ गया। बोलो निष्ठे निष्ठे निश निष्ठेन, बोलो निष्ठे निष्ठे निश निष्ठेन। रोशनी कह रही है यस, अर्पण कह रहे हैं यस, दीक्षा कह रही है यस, तो यहां पर कई सारे लोगों ने कह दिया यस, ठीक है। नांसी सर आप एडिशनल क्वेश्चन बैंक सॉल्व कराओगे क्या? नांसी आपका करेक्ट क्वेश्चन होना चाहिए, क्या एडिशनल क्वेश्चन बैंक सॉल्व करना जरूरी है क्या? ठीक है, एडिशनल क्वेश्चन बैंक सॉल्व करना जरूरी नहीं है, सिर्फ चैप्टर्स थ्री, फोर, नाइनटीन और फोर्टीन, ये चार चैप्टर्स हैं जिनके एडिशनल क्वेश्चन बैंक्स आप लोगों को करने चाहिए, ठीक है। Chapter three is linear inequalities, chapter four is time value of money. Time value of money हम लोग ऑलरेडी पूरा का पूरा कंप्लीट कर चुके हैं, तो उसका एडिशनल बैंक वहीं पर कंप्लीट हो चुका है। Chapter number fourteen measures of central tendency and dispersion का एडिशनल क्वेश्चन बैंक अभी मैंने आप लोगों को नहीं कराया है, लेकिन नवंबर इक्कीस वाले स्टूडेंट्स के लिए मैंने कराया था, उसके लिंक आप सबको यहाँ पर वर्चुअल लाइब्रेरी में मिल जाएगा, आप वहां से जाकर एडिशनल क्वेश्चन बैंक की वीडियोस देख सकते हैं। और बाकी चैप्टर नंबर नाइनटीन, सॉरी चैप्टर नंबर एटीन जो कि आपका इंडेक्स नंबर है, वो मैंने अभी तक कराया ही नहीं, ठीक है जी। तो एडिशनल क्वेश्चन बैंक कराने की कोई बहुत ज्यादा जरूरत है नहीं आप लोगों को, सिर्फ आईसीआई के स्टडी मटेरियल की एक्सरसाइजेस कर लीजिए, स्कैनर कर लीजिए, स्कैनर का लेटेस्ट एडिशन आ चुका है तो वो आप लोग परचेस कर सकते हो सौदा डॉट कॉम नाम की वेबसाइट से, ठीक है। आप अमेजॉन या फ्लिपकार्ट से भी परचेज कर सकते हो, but make sure that the seller is Shuchita Prakashan and you are buying the January 22 edition. I will repeat, scanner का लेटेस्ट एडिशन आ गया है and that is the January 2022 edition. और उसमें भी तीन प्रकार के स्कैनर होते हैं। आपको ग्रीन एडिशन खरीदना है क्योंकि ग्रीन एडिशन सबसे ज्यादा सस्ता और सबसे ज्यादा कॉम्प्रिहेंसिव होता है, ठीक है। तो Sauda dot com, S A U D A dot com, Sauda dot com वाली वेबसाइट है। आप अमेजॉन फ्लिपकार्ट से भी ले सकते हो, आपको मिल जाएगा, लेकिन अमेजॉन फ्लिपकार्ट से मेक श्योर कि वो सेलर आपका शुचिता प्रकाशन हो, क्योंकि कई बार पुराना एडिशन आ जाता है अमेजॉन या फ्लिपकार्ट से ऑर्डर करने पे। तभी एकदम सेफ साइड वही है कि आप सौदा डॉट कॉम से ऑर्डर कर लो, ठीक है। बाकी आपकी जैसी मर्जी है। जनवरी 22 एडिशन, ग्रीन एडिशन, ठीक है, जनवरी 22 एडिशन और ग्रीन एडिशन, इतना ध्यान रखना। तो पॉजिटिव इंटीग्रल पावर हो गई, नेगेटिव इंटीग्रल पावर हो गई, जीरो पावर हो गई। अब चलते हैं आगे। Indices के कुछ लॉज होते हैं और वो बड़े इंटरेस्टिंग लॉज होते हैं। तो पहला लॉ क्या कहता है? बेसिस अगर सेम हो, टा ना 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 ना, पावर्स अलग अलग हो, टा ना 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 ना, बीच में मल्टीप्लाई हो, टा ना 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 ना, पावर्स ऐड हो जाएँगी। बेसिस अगर सेम हो, टा ना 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 ना, पावर्स अलग अलग हो, टा ना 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 ना, बीच में मल्टीप्लाई हो, टा ना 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 ना, पावर्स ऐड हो जाएँगी। यही है first law of indices. This is the first law of indices कि अगर 2 raise to the power 4 into 2 raise to the power 9 है तो ये क्या हो जाएगा? 2 raise to the power 4 plus 9। Yes, तो ये क्या हो जाएगा? 2 raise to the power 13। This is the first law. क्या ये लॉ मुश्किल था? क्या ये लॉ मुश्किल था? Thank you so much everyone. Thank you Riya, Roshni, Akanksha, AJ Giri, Diksha, Vitthal, Chandni, Abhimanyu, Naman, Sagar, Vikas, Shani, double O seven, Roshni, Aryan. ठीक है जी, तो ये, ये है बस पहला लॉ ऑफ Indices. बहुत ही सिंपल सा लॉ है कि अगर 2 रेस टू द पावर 2 या 2 रेस टू द पावर 3 करके मैं आप लोगों को बताता हूं और मैं प्रूव भी कर दूँगा, ये इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अगर 2 raise to the power 3 into 2 raise to the power 4 होगा तो this will be equal to 2 raise to the power 7, 3 plus 4 7। ठीक है, यकीन नहीं होता तो कैलकुलेटर देवता से दर्शन मांगे और कैलकुलेटर देवता ने दर्शन दे दिए। तो 2 इंटू पावर 2 3, ये कितना आया? 8 आया, इंटू 2 इंटू पावर 2 3 4, ये कितना आया? 16 आया। ये कितना आया? 2 raise to the power 7, 2 into power 2 3 4 5 6 7, 128 आया।
ठीक है, तो 8 इंटू 16 कितना, 8 into 16 will be 128, 8 into 16 is 128। First law proved, first law done. Next question ये रहा आपके सामने। अरे सर को मैं क्यों नहीं दिख रही, मैं ब्लॉक तो नहीं हो गई? नहीं मनदीप कौर, आप बिल्कुल दिख रही हैं मुझे। ठीक है, आपका मैसेज मैंने पहली बार देखा आज। चलिए, हो सकता है आप पहले से रिप्लाई कर रही हो, आप हो सकता है पहले से मैसेजेस कर रही हो और मैं यहाँ पढ़ाने में इतना बिजी रहा हूंगा या पढ़ाने में इतना मग्न रहा होऊंगा कि मैंने आपका मैसेज मिस कर दिया होगा। I apologise for that. दूसरा लॉ होता है बेसिस अगर सेम हो, टा ना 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 ना, पावर्स अलग अलग हो, टा ना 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 ना, बीच में डिवाइड हो, टा ना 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 ना, पावर्स माइनस हो जाएंगी, सिंपल। तो अगर 2 raise to the power 4 upon 2 raise to the power 3 है तो ये हो जाएगा 2 raise to the power 4 minus 3। ठीक है, I don't think इसमें मुझे कुछ प्रूव प्रूव करने की जरूरत है यार, एकदम सिंपल सा है। आप लोग देख सकते हो 2 रेस टू द पावर 1 2 3 4 और यहाँ 1 2 3, ये गया, बचा क्या 2। तो बेसिस अगर सेम हो, पावर्स अलग अलग हो, बीच में डिवाइड हो तो पावर्स माइनस हो जाएंगे, 4 माइनस 3 करके आ जाएगा, है ना, very simple. Third law, third law क्या कहता है कि अगर आपके पास 2 raise to the power 2 whole raise to the power 3 हो तो ये पावर्स आपस में मल्टीप्लाई हो जाएंगी, मतलब 2 raise to the power 2 into 3 यानी 2 रेस टू द पावर 6। तो जाहिर सी बात है अगर 2 raise to the power 3 whole raise to the power 2 करें तब भी तो यही आएगा, 2 raise to the power 3 into 2, 2 raise to the power 6। ये Indices के जो लॉज है ना बहुत ही बेसिक से लॉज हैं एकदम, जो आप लोग बचपन से पढ़ते आ रहे हो। लेकिन क्या होता है ना, क्योंकि हम लोग मैथ्स के आउट ऑफ टच हो जाते हैं, जो चीज मैंने अभी कुछ टाइम पहले भी बोली थी कि हम लोग क्योंकि मैथ्स के एकदम आउट ऑफ टच हो जाते हैं in the last maybe 1 और 2 इयर्स के, अ, हमारे दिमाग में ये बेसिक बेसिक चीजें जो है वो एकदम से क्लिक नहीं करती हैं। तो उन बेसिक चीजों को बस 4-5 लॉज के फॉर्म में बनाकर यहां पर दिया हुआ है, दैट्स इट, राइट। बाकी तो हम लोगों को जो भी करना है वो क्वेश्चंस के थ्रू ही हमें समझ में आएगा, और क्वेश्चंस के थ्रू भी अगर किसी को ये दिमाग में आता है कि सर कैसे पता चलता है तो वो तो प्रैक्टिस से पता चलेगा, राइट। तो एनीवे, तो यहां पर बड़ी सिंपल सी चीज है यार कि अगर 2 raise to the power 2 whole raise to the power 3 हुआ तो इन दोनों पावर्स को आप मल्टीप्लाई कर दोगे तो 2 raise to the power 2 into 3 यानी 2 raise to the power 6 हो जाएगा। सिमिलरली इसका उल्टा भी तो कर सकते हैं, 2 raise to the power 3 whole raise to the power 2, तब भी तो वही होगा 2 raise to the power 3 into 2 यानी 2 raise to the power 6। तो I don't think इसमें किसी को भी कोई दिक्कत है। तो a raise to the power m whole raise to the power n is equal to a raise to the power m into n is equal to a raise to the power n whole raise to the power m। ठीक है, अब आप लोग कहोगे सर प्रूव करके दिखाओ, मैं कहता हूं ठीक है, तो 2 raise to the power 2 whole raise to the power 3, ठीक है, what is 2 raise to the power 2, 4, 4 raise to the power 3, तो 4 4 16, 16 4 64। ठीक है, 2 स्क्वायर होल क्यूब, तो 2 स्क्वायर पहले सॉल्व किया 4 और इसका होल क्यूब किया तो 4 4 16, 16 4 64 ये आ गया। और अगर हम लॉ के हिसाब से चलें तो क्या हो जाएगा, 2 raise to the power 2 into 3 यानी 2 रेस टू द पावर 6। अब 2 रेस टू द पावर 6 भी देख लो आपका 64 ही आएगा, 2 इंटू पावर 2 3 4 5 6, 64 आ गया ये।
ठीक है, तो this law is proven, this law is proved as well. Sir ये बचपन का प्यार हम नहीं भूले, शुभम बहुत बढ़िया, शानदार। ठीक है, चलें आगे। चौथा लॉ, चौथा लॉ क्या कहता है कि अगर आपके पास ये आपस में मल्टीप्लिकेशन में हो और whole raise to the power n हो, तो ये वाली पावर जो है इसको भी जाएगी, इसको भी जाएगी, इन दोनों को जाएगी। ठीक है, तो अगर मान लीजिए two into three whole raise to the power four है, राइट, तो two raise to the power four into three raise to the power four ऐसे होगा। ठीक है, और फिर सर फिर इन दोनों की पावर्स ऐड भी तो हो जाएंगी, ऐसे आइडियोटिक बातें ना करें। ठीक है, इन दोनों की पावर्स ऐड कैसे होंगी, बेसिस तो अलग अलग है, अगर बेसिस सेम होते हैं तब पावर्स ऐड होंगी ना, बेसिस तो सेम आपके है नहीं। ठीक है, तो चलिए ठीक है, फिर आगे चलते हैं हम लोग यहाँ पर। तो I said कि अगर two into three raise to the power four होता तो ये आपका क्या होता, two raise to the power four into three raise to the power four. Sir prove करके दिखाओ, मैं कहा ठीक है, ये क्या हो जाएगा यहाँ पर six raise to the power four, और six raise to the power four तो मैं ऐसे तो कर नहीं पाऊंगा, मैं कैलकुलेटर पे करूंगा। Six into power two three four क्या आता है वन टू नाइन सिक्स। ठीक, इधर देखो two raise to the power four कितना, two into power two three four sixteen into three raise to the power four, तो three into power two three four eighty one, sixteen into eighty one क्या आएगा, सिक्सटीन इंटू एटी वन आ गया फिर से one two nine six, proved, hence proved. ठीक है सर, हेंस प्रूव्ड एवरीवन, सबको समझ में आ गया, बोला निष्ठे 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 बोलो निष्ठे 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 निष्ठे, बहुत शानदार। अब आइए सेम चीज डिवाइड में हो जाती है, तो अगर मैं ऐसा करूं आपके पास के four upon two raise to the power three है, suppose four upon two raise to the power three है, तो इसको अगर सॉल्व करेंगे तो क्या हो जाएगा, two raise to the power three यानी एट। ठीक है, और अगर लॉ से चलेंगे तो four cube upon two cube, ठीक है, four cube upon two cube, तो फोर का क्यूब कितना, four into power two three sixty four, और टू का क्यूब कितना, eight, eight eight sixty four, answer is eight. तो मल्टीप्लिकेशन हो चाहे डिवीजन हो, अगर whole raise to the power something है तो this power will apply to both the terms, this power will apply to both the terms. ठीक है जी, गेटिंग इट एवरीवन, राइट। चलो लास्ट एंड फाइनल लॉ, बड़ा सिंपल सा लॉ है। आप लोगों ने क्यूब रूट का नाम सुना होगा, इसको देख के डरो मत, ये बहुत ही सिंपल है। ठीक है, मैं आप लोगों को समझा रहा हूं, समझाने के लिए जब तक निशु भैया है तब तक ऐसे ऐसे खतरनाक मैथमेटिकल एक्सप्रेशंस को देखकर डरने का नहीं है, ठीक है, डरना नहीं बनता है। अच्छा अभी देखो, अगर ऐसे लिखते हैं नाइन का स्क्वायर रूट, तो इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है स्क्वायर रूट। और अगर पावर के फॉर्म में लिखें तो इसको लिखा जाता है nine raise to the power one by two.
ठीक है, ये जिनको पता है बहुत अच्छी बात है, जिनको नहीं पता वो मैं बता दे रहा हूं। ठीक है, नाइन के ऊपर ये वाला जो साइन होता है ना, इसको रेडिकल साइन बोला जाता है, R A D I C A L, radical, right. तो नाइन के ऊपर ये रेडिकल साइन है, इसका मतलब है कि नाइन की स्क्वायर रूट निकालने के लिए कहा जा रहा है। नाइन की स्क्वायर रूट को एक और तरीके से रिप्रेजेंट किया जाता है और वो ये है nine raise to the power half, nine raise to the power half. ठीक है, इसको एक और तरीके से बोला जाता है, we are asked to calculate the second root of n, second root of n. ठीक, अगर मैं नाइन को ऐसे रेडिकल साइन बना दूं और यहां पर छोटा सा थ्री लिख दूं, यहां छोटा सा थ्री लिख दूं, तो इसका मतलब हो जाता है कि मैं नाइन की क्यूब रूट निकालने के लिए आपसे कह रहा हूं। इसका मतलब क्या हो जाता है, मैं नाइन की क्यूब रूट निकालने के लिए आपसे कह रहा हूं, और इसको हम लोग दूसरी तरीके से ऐसे भी लिख सकते हैं, nine raise to the power one by three, nine raise to the power one by three. ठीक है, जिनको समझ में आ रहा है बहुत अच्छी बात है, जिनको नहीं समझ में आ रहा अब और कायदे से आएगा। ठीक, नाइन का स्क्वायर रूट एक रेडिकल साइन लगाकर बताया जाता है। इसको मैंने कहा nine raise to the power half लिखा जाता है। ये हाफ कैसे आया, ये हाफ कैसे आया, लेट मी टेल यू। सबसे पहले तो ये न्यूमरेटर का वन, पावर को सिर्फ पावर पे ध्यान देना, सिर्फ और सिर्फ पावर पे ध्यान देना। तो ये जो पावर का न्यूमरेटर है, this is basically the power of nine. ठीक है, और रेडिकल साइन में अगर मान लो यहां पर कुछ भी नहीं लिखा है तो इसका मतलब हो जाता है हमेशा टू। ठीक है, क्योंकि अगर मान लो यहां पर वन लिखना होता तो फिर हम ये रेडिकल साइन लगाते ही क्यों? मतलब अगर हमें सिर्फ लिखना होता नाइन की फर्स्ट पावर निकालो तो फर्स्ट पावर तो वही है ना नाइन, तो nine raise to the power one by one, इसके लिए हम ये रेडिकल साइन वाला क्यों नाटक करते हैं? ठीक है ना, तो इसके लिए हम रेडिकल साइन लगाते ही नहीं। तो व्हाट वी डू इज, जब भी हम लोग रेडिकल साइन लगाते हैं इसका मतलब होता है कि we need to find out the square root of nine, right. और नाइन के स्क्वायर रूट को मैंने आपसे कहा कि इसको पावर वन बाई टू लिखा जाता है। अब पावर वन बाई टू का ये वन कहां से आया? दिस इज बेसिकली नाइन की पावर, और यहां पर रेडिकल साइन अगर लिखा जाता है तो इसका मतलब हो जाता है डिनोमिनेटर में टू आना ही है, डिनोमिनेटर में टू आना ही है। अब देखो नाइन में अगर एक रेडिकल साइन बनाकर मैंने यहां पर थ्री लिख दिया, ठीक है, तो नाइन की पावर तो वन है, तो क्या हो जाएगा इसमें nine raise to the power one by three, nine raise to the power one by three. Getting it everyone? Nine raise to the power one by three, one कहां से आया? नाइन की पावर थ्री कहां से आया? रेडिकल साइन के अंदर ये छोटा सा जो जरा सा लिखा हुआ है। ठीक है, अगर मैं nine raise to the power, sorry nine का ऐसे लिख दूं नाइन स्क्वायर और ये, तो ये कैसे लिखा जाएगा? Nine raise to the power two upon five.
बस इतनी सी चीज है, इतनी सी चीज है बस। Nine raise to the power two upon five, ठीक है। अगर मान लो ये ऐसे लिखा होता 81, ये, तो ये क्या हो जाता, 81 की पावर यहां पर 1 है तो 81 raise to the power 1 by five. I hope यहां तक आप सब लोगों को बात समझ में आ रही है। पावर कैसे बनती है वो समझ में आ रहा है सबको, ठीक है। पावर कैसे बन रही है आई होप वो तो सबको समझ में आ ही रहा है। वेरी नाइस। अब आगे देखते हैं, यहां पर क्या लिखा हुआ है, यही लिखा हुआ है कि a raise to the power m by n, यानी 9 raise to the power 2 by 5 is equal to a raised to the power m whole raised to the power 1 by n. This is common sense. जो हम लोगों ने अभी तीसरा वाला लॉ पढ़ा, ये वही वाला लॉ है। कैसे कि 9 raised to the power 2 whole raised to the power 1 by 5। हम लोगों ने ये थर्ड लॉ पढ़ा ना अभी अभी, मुश्किल से पांच मिनट पहले या पांच सात मिनट पहले हम लोगों ने थर्ड लॉ पढ़ा, और थर्ड लॉ में यही तो होता था कि 9 raised to the power 2 whole raised to the power something else, तो ये पावर्स आपस में मल्टीप्लाई हो जाती थी, तो 9 raised to the power 2 into 1 by 5 आ जाता था, तो 9 raised to the power 2 by 5 हो जाता था। यही हम लोगों ने पढ़ा। इसी को क्या मैं उल्टा करके लिख सकता हूं? ऑफ कोर्स लिख सकता हूं। 9 raised to the power 1 by 5 whole raised to the power 2, ये तो है 9 raised to the power, ये 1 by 5 को इधर ले आओ, 2 को बाहर निकाल दो, उससे क्या फर्क पड़ेगा, क्योंकि पावर्स तो आपस में मल्टीप्लाई होंगी। 9 raised to the power 1 by 5 into 2, तो ये क्या हो जाएगा 9 raised to the power 2 by 5। यही चीज लिखी है कि if a raised to the power m by n is equal to a raised to the power m whole raised to the power 1 by n, ठीक है। इसका उल्टा भी हो सकता है, ठीक। लेकिन सर अब ये क्या चीज है, ये ये भी आप लोग ऑलरेडी जानते हो, ये भी आप लोग ऑलरेडी जानते हो। कैसे, ये देखो, ये क्या 9 raised to the power 2 by 5, 9 raised to the power 2 by 5, ये क्या है, इसको कैसे लिखोगे, 9 स्क्वायर, 9 स्क्वायर रेडिकल साइन में यहां पर 5 ही तो लगाओगे। यही तो अभी अभी सिखाया मैंने कि यहां पर रेडिकल साइन से आप नॉर्मल सिंपल पावर में फ्रैक्शन वगैरह कैसे ला सकते हो। अगर आपके पास ये लिखा होगा 9 स्क्वायर और रेडिकल साइन में यहां छोटा सा 5, तो इसी का तो मतलब हो जाएगा 9 raised to the power 2 by 5, 2 by 5, simple, ठीक है। वही चीज यहां पर लिखी है कि a raised to the power m by n का मतलब क्या, 9 raised to the power 2 by 5 का मतलब क्या, 9 raised to the power 2 a raised to the power m, और रेडिकल साइन में यहां पर आपके पास 3, 5, सॉरी रेडिकल साइन में आपके पास m, ठीक है। अब आप चाहो तो इस m को इधर कर दो, या तो आप चाहो कि ये ऐसे कर लो 9 5 whole raise to the power 2, इससे भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा, it's one and the same thing.
It's one and the same thing, I am sure सबको समझ में आ गया। बोलो निष्ठे निष्ठे निष्ठेन, बोलो निष्ठे निष्ठे निष्ठेन, ठीक है। तो एक बार ये फिफ्थ लॉ मैं आप लोगों के साथ दोबारा शेयर करना चाहता हूं। It's very simple. 9 raise to the power two by five को या तो मैं 9 square whole raise to the power one by five लिख सकता हूं, या तो मैं 9 raise to the power one by five whole square लिख सकता हूं, ठीक है। या तो मैं 9 स्क्वायर रेडिकल साइन के अंदर छोटा सा 5 ऐसे लिख सकता हूं, या तो मैं 9 रेडिकल साइन के अंदर छोटा सा 5 और होल स्क्वायर ऐसे लिख सकता हूं, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। ऑब्वियसली अब हम लोग जब इनके क्वेश्चंस करेंगे, Indices में पांच ही लॉज थे, ये पांचों के पांचों लॉज हमारे कंप्लीट हो चुके हैं। I don't think किसी को भी किसी लॉ में कोई भी दिक्कत आई होगी, ठीक है। और अब जब हम लोग इसके क्वेश्चंस करेंगे तो उन क्वेश्चंस में ये सारे के सारे लॉज आपके एक साथ अप्लाई होना शुरू हो जाएंगे, ठीक है। और जब सारे के सारे लॉज एक साथ अप्लाई होना शुरू हो जाएंगे तो थोड़ी सी प्रैक्टिस के बाद आप लोगों को समझ में आ जाएगा, अरे ये तो आसान था, अरे हम तो फालतू में डर रहे थे। लेकिन उसके लिए आपको करना क्या होगा, practice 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 practice. ठीक है जी। तो प्रैक्टिस तो आप लोगों को करनी ही होगी। आइए पहले प्रश्न की तरफ चलते हैं। पेज 1.6 का, पेज 1.16 का example number 1, simplify 2 into x raise to the power half into 3 into x raise to the power minus 1 if x is equal to 4। अब जरा मेरी बात बहुत ध्यान से सुनना। सॉल्व करने के आप सब लोगों के पास कई कई तरीके आएंगे, ठीक है। Indices के क्वेश्चंस को सॉल्व करने के आपके पास कई कई तरीके आएंगे, लेकिन मैं हर क्वेश्चन में सारे तरीके आप लोगों को नहीं बता सकता। तो मैं हर क्वेश्चन में आपको अभी इनिशियली एक दो क्वेश्चंस में तो मैं आपको दो तीन अलग अलग तरीके बता दूंगा, लेकिन उसके बाद मैं कोई भी एक तरीके से बता दूंगा जो मुझे उस समय स्ट्राइक कर जाएगा। ये बात मैंने आप लोगों के साथ पहले भी कई बार शेयर की हुई है, एक बार फिर से आप सब लोगों के साथ मैं ये वाली बात शेयर करना चाहता हूं कि जब भी आप एग्जाम में क्वेश्चन देखें तो ये मत सोचें कि ये जल्दी कैसे होगा, ठीक है। आप अपनी प्रैक्टिस पर रिलाई करें और वहां एग्जाम हॉल में आप अपनी गट फीलिंग पर रिलाई करें, राइट। क्योंकि ये जल्दी कैसे होगा ये सोचने का काम आपका एग्जाम हॉल में नहीं है, ये सोचने का काम आपका एग्जाम हॉल से पहले है, ठीक है। तो एग्जाम हॉल से पहले आपको जितने शॉर्टकट्स की प्रैक्टिस करनी है, जितनी ट्रिक्स आप लोगों को डेवलप करनी है, जितनी ट्रिक्स के बारे में आपको पढ़ना है, समझना है, ढूंढना है, सीखना है, वो सब आप लोग एग्जाम हॉल से बाहर करेंगे एग्जाम में जाने से पहले। लेकिन एग्जाम हॉल में जाकर हो सकता है कि आपके बगल वाले बंदे ने आपसे बेहतर तरीका यूज किया, लेकिन बेहतर क्या होता है, बेहतर एक सब्जेक्टिव टर्म होता है, ठीक है। तो हो सकता है उसने अपने वाले तरीके से जल्दी कर लिया, लेकिन आप अगर आप अपने वाले तरीके से करेंगे तभी आपका आंसर जल्दी आएगा। अगर आप यही सोचते रहेंगे कि सामने वाले बंदे ने कैसे किया, उसके पास अच्छी वाली ट्रिक है तो मुझे उसकी वाली ट्रिक पता चल जाए, तो नहीं हो पाएगा, ठीक है। एकदम सीधी सी बात है, पहले भी कई बार बता चुका हूं, ट्रिक्स डेवलप करनी पड़ती हैं, ट्रिक्स कहीं से मिलती नहीं है, ठीक है। और ट्रिक्स कैसे डेवलप होती हैं, ट्रिक्स प्रैक्टिस कर करके डेवलप होती हैं। एक बेसिक थोड़ी बहुत ट्रिक्स मैं आप लोगों के साथ शेयर कर देता हूं, लेकिन फिर हर क्वेश्चन में अगर अपनी अपनी ट्रिक्स आप लोगों को डेवलप करनी है तो फिर आपको उसके लिए अति प्रैक्टिस करनी होगी, और प्रैक्टिस तो वैसे भी करनी है, ठीक है। तो चलो आ जाओ sir, simplify two into x raise to the power half, two into x raise to the power one by two into three into x raise to the power minus one. ठीक है, मैं टू और थ्री को मल्टीप्लाई करके सिक्स लिख सकता हूं into x raise to the power half minus one. Basis same है, पावर्स अलग अलग हैं, इनको ऐड कर दो, तो हाफ में ऐड कर दो माइनस वन, तो हाफ माइनस वन, तो क्या हो जाएगा six into x raise to the power minus half, six into x raise to the power minus half, ये क्या हो जाएगा six upon x raise to the power half, क्योंकि रेसिप्रोकल करने पर पावर का साइन चेंज हो जाता है। कई सारे लोगों को लग रहा होगा कि सर ये इतने सारे लॉज एक साथ दिमाग में क्लिक करेंगे क्या? बिल्कुल करेंगे, प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। अभी बिल्कुल परेशान मत हो, ऐसा बिल्कुल जरूरी नहीं है कि आपको पहले क्वेश्चन से ही सारे के सारे लॉज एक साथ दिमाग में क्लिक करने लग जाए, ऐसा बिल्कुल भी जरूरी नहीं है, ठीक है। लेकिन मैं तो आप लोगों को धीरे धीरे बता रहा हूं ना, जैसे यहां पर फर्स्ट लॉ लगा, ये मैंने आप लोगों को बताया कि बेसिस सेम है, पावर्स अलग अलग है, ठीक है। I am actually spelling out everything in detail for all of you, right. तो अभी बिल्कुल परेशान मत होना इफ समबडी इज देयर के हुज लाइक के अरे यार मेरे दिमाग में तो ये क्लिक ही नहीं हुआ। कई सारे स्टूडेंट्स के दिमाग में क्लिक हो गया होगा, ठीक है, लेकिन कई सारे स्टूडेंट्स के दिमाग में क्लिक नहीं हुआ होगा। तो जिनके भी दिमाग में अभी तुरंत क्लिक नहीं हुआ, आप लोगों को परेशान होने की बिल्कुल जरूरत नहीं है, इट्स एब्सोल्युटली फाइन। जब सबसे पहली बार मैंने किया तो मुझे कौन सा क्लिक हो गया था, ठीक है, मैंने भी तो काफी प्रैक्टिस कर करके कर करके फिर करना शुरू किया। तो आप लोगों को भी सिर्फ और सिर्फ प्रैक्टिस की जरूरत है, तो बिल्कुल कोई भी परेशान नहीं होगा, राइट। तो six upon x raise to the power half, यहां पर बताया हुआ है कि x इज फोर, तो ये क्या हो जाएगा six upon four raise to the power half, and four raise to the power half का मतलब टू, तो टू थ्री इज सिक्स, तो आंसर आ जाएगा आपका three. Option A is your answer. I am sure सबको समझ में आ गया। बोलो निष्ठे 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 निष्ठे, बोलो निष्ठे निष्ठे निष्ठे, ठीक है जी। आई एम श्योर आपको ये सारी चीजें बहुत आराम से समझ में आ रही हैं, राइट, गेटिंग इट एवरीवन। तो आपको सिंप्लीफाई क्या करना है, two into x raise to the power half into three into x raise to the power minus one if x is equal to four. करना कुछ नहीं है आपको, बस टू और थ्री नंबर्स थे, इनको आपने मल्टीप्लाई कर दिया, सिक्स हो गया ये, ठीक है। उसके बाद x raise to the power half और x raise to the power minus one, x raise to the power half और x raise to the power minus one, तो यहां पर ये बेसिस आपके सेम है, पावर्स अलग अलग है, बीच में मल्टीप्लाई है, देख रहे हो आप, x raise to the power half into x raise to the power minus one, तो पावर्स आपकी ऐड हो जाएंगी। तो हाफ में आपने ऐड कर दिया माइनस वन को, तो half plus minus one, this will be what, half minus one, half minus one is minus half. और अगर रेसिप्रोकल कर देते हैं तो पावर का साइन बदल जाता है, ये भी हम लोगों ने देखा। तो six upon x raise to the power half, x की जगह फोर डाल दीजिए, four raise to the power half मतलब फोर का स्क्वायर रूट, फोर का स्क्वायर रूट मतलब टू, तो six upon two is equal to.
सिंपल। ठीक है जी, सबको समझ में आ गया। चांदनी कह रही है getting it sir, very nice. Sagar, Arihant, Roshni, Akanksha, Diksha, बहुत बढ़िया, क्लियर है सबको। रत्नेश तिवारी ने तो निष्ठन निष्ठन भी कह दिया, अभिमन्यु भी कह रहा है यस, बहुत बढ़िया। चलिए आइए अगले प्रश्न की तरफ प्रस्थान किया जाए। सिंप्लीफाई करना है आपको, सिंप्लीफाई करना है six A B square C cube into four B raise to the power minus two C raise to the power minus three into D. ठीक है, अब देखो क्या हो जाएगा, six into A into B square into C cube into four into B raise to the power minus two into C raise to the power minus three into D. ठीक है, अभी इसको हम लोग और कैसे लिख सकते हैं, सिक्स इंटू फोर को ट्वेंटी फोर लिख दिया, into A into B square into C cube into one upon B square into one upon C cube into D. ठीक है, आई होप इसमें किसी को कोई दिक्कत नहीं है। हम लोगों ने नंबर्स को आपस में मल्टीप्लाई किया, उसके बाद जितने भी ये कॉन्स्टेंट्स वगैरह थे इनको एज इट इज रहने दिया, ए को एज इट इज रहने दिया, बी स्क्वायर सी क्यूब, फिर b raise to the power minus two था तो वन अपॉन बी स्क्वायर हो गया, c raise to the power minus three था वन अपॉन सी क्यूब हो गया, फिर अब ये और ये कट गया, सिंपली ये और ये भी कट गया, बचा क्या twenty four A D. Option B is your answer, simple. ठीक है, अब विद इनफ प्रैक्टिस क्या होगा कि ये क्वेश्चन जैसे ही दिखाई देगा आप लोग अपने आप ही इसको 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 काट दोगे। कई सारे लोगों ने अभी भी काट दिया होगा। ठीक है, कई सारे लोगों को इस तरह से स्पेल आउट करके लिखने की कोई जरूरत ही नहीं पड़ी होगी। बी स्क्वायर और b raise to the power minus two एकदम से दिमाग में क्लिक करेगा कि ओके ये तो डिनोमिनेटर में जाएगा तो डिनोमिनेटर में बी स्क्वायर आ जाएगा, बी स्क्वायर और बी स्क्वायर कैंसिल आउट हो जाएगा, फिर ये सी क्यूब है और ये c raise to the power minus three है तो ये c raise to the power minus three denominator में आके सी क्यूब बन जाएगा, तो सी क्यूब और सी क्यूब कैंसिल हो जाएगा। ठीक है, लेकिन ये सारी चीज प्रैक्टिस से आएगी। कई सारे लोगों को अभी ही क्लिक कर गया होगा ये क्वेश्चन देखते ही, कई सारे लोग I am sure सोचोगे अरे यार ये तो देखते ही समझ में आ गया, बस ऐसे ही होना है। ठीक है, तो जब तक आप लोगों को, ये मैं उनके बारे में बात कर रहा हूं जिनको देखते ही समझ में नहीं आ रहा है, ठीक है, तो जब तक आपको देखते ही समझ में आ जाएगा, जब तक आपके आप इस वाली स्टेज पर रीच नहीं करते हो, तब तक आप सोच लो कि आपको प्रैक्टिस करनी है अच्छी खासी। ठीक है, और कोई इंसान बता नहीं पाएगा आपको, ये जो, जो जितने भी स्टूडेंट्स का ये भी होगा ना कि ये तो देखते ही समझ में आ गया। ठीक है, आप उनसे पूछो कि अबे यार तुझे देखते ही कैसे समझ में आएगा, तो वो पता है क्या बोलेगा, भाई ऑब्वियस है बी स्क्वायर और बी माइनस टू कटेगा ही, तो ये लॉ लगाना है इसमें। ठीक है, ऐसे में आप और डिमोटिवेट हो गए कि यार इसको तो समझ में आ जा रहा है, उसने कोई खास ट्रिक तो बताई नहीं, बस उसने क्या किया, उसने अपना थोड़ा सा दिमाग लगाया। अब दिमाग हर इंसान के पास अलग अलग होता है, कि कोई इंसान प्रैक्टिस करके उस लेवल के दिमाग तक पहुंचेगा, कोई बाय बर्थ होता है। ठीक है, तो जितने लोगों को देखते ही समझ में आ जाता है वो बाय बर्थ वाले हैं। मैं उनमें से हूं जो प्रैक्टिस करके इस लेवल तक पहुंचते हैं, मैं वो बाय बर्थ वालों में से नहीं हूं, मैं आपको एकदम ऑनेस्टली बता रहा हूं। और मैं चार्टर्ड अकाउंटेंट भी बन चुका हूं और मैं मैथ्स पढ़ा भी रहा हूं और आप लोग अप्रिशिएट भी कर रहे हो।
ठीक है, तो बिल्कुल भी अपने दिमाग से ये वाली चीज निकाल देना कि यार उसको तो देखते ही समझ में आ जा रहा है, मुझे नहीं आ रहा। मेरे कई सारे दोस्त हैं, आज भी बहुत अच्छे दोस्त हैं, स्कूल में भी बहुत अच्छे दोस्त हैं, जिनको देखते ही समझ में आ जाता था, मुझे नहीं आता था समझ में, और मैं बहुत डिमोटिवेट हो, बहुत डिमोटिवेट हो जाता था कि यार इसको समझ में आ रहा है, मुझे नहीं आ रहा। फिर एक टाइम आया था प्रैक्टिस करते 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 जब मुझे समझ में आने लग गया था और मैंने उनमें से एक आध बार किसी का डाउट सॉल्व किया था, तब मुझे कॉन्फिडेंस आ गया। मैं कहा यार मैं इसका डाउट सॉल्व कर सकता हूं, तब तो फिर मजा ही आ गया। ठीक है, तो ये वाली चीज होती है। तो बिल्कुल भी कोई डिमोटिवेट नहीं होगा, अभी आराम आराम से चलेंगे, आपको बस प्रैक्टिस करनी है, रिवीजन शेड्यूल फॉलो करना है। आगे के क्वेश्चन की तरफ हम लोग चलते हैं आगे। ठीक है, चलो सर नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा। Find the value of four raise to the of four into x raise to the power minus one upon x raise to the power minus one by three. हमने कहा बड़ी अच्छी बात है, हम एक काम करते हैं, four into x raise to the power minus one upon four into x raise to the power minus one by three है। ठीक है, अगर मैं सॉरी uh, ये डिनोमिनेटर में फोर थोड़ी है, ये है, तो क्या मैं इसको ऐसे कर सकता हूं, four into x raise to the power minus one into x raise to the power one by three, बिल्कुल कर सकता हूं। ठीक है, इस वाले को मैं ऊपर ले आया, आपकी मर्जी होती तो आप इसको नीचे भी ले जाते। वैसे कॉमन सेंस यही कहती है कि ऊपर वाले को नीचे लेके जाओ। कोई पूछेगा क्यों सर, क्योंकि आपको पता है कि अगर आप ऊपर वन बाई थ्री लेके आए तो minus one plus one by three answer आपका नेगेटिव में आएगा, अल्टीमेटली आपको डिनोमिनेटर में लेके जाना होगा। ठीक है, और यहां पर अगर आप इसको इसी को नीचे लेके जाते हो तो one minus one by three हो जाएगा। लेकिन ये सारी चीजें प्रैक्टिस से आएंगी। ठीक है, अभी तो आपको ट्रायल एंड एरर ही करना होगा, अभी आपको हिट एंड ट्रायल करना होगा। और वैसे भी कोई फर्क नहीं पड़ रहा यार, अगर ऊपर को पहले नीचे ले गए या नीचे को ऊपर लेके गए, कितना मुश्किल से पांच सेकंड का फर्क पड़ेगा, तो क्या हो जाएगा उससे पांच सेकंड से। ठीक है, तो बिल्कुल परेशान नहीं होना, राइट। ओके, एनीवे, तो ये हो गया। अब आपको क्या करना है, four into x raise to the power minus one plus one by three, ये क्या होगा, four into x raise to the power minus two by three, तो अब ये क्या हो जाएगा, four upon x raise to the power two by three, four upon x raise to the power two by three, option C is your answer. ठीक है सर, आई होप आपको ये वाली बात समझ में आ रही है। It's very simple, right. Option C four upon x raise to the power two by three is your answer, right. तो इसमें कुछ नहीं करना है, इन दोनों में से किसी भी एक पावर को ऊपर नीचे ले जाके मतलब सेम बेस पे ले आओ, जिससे आपकी पावर जो है ऐड या सब्ट्रैक्ट होने लायक हो जाए। बाकी नहीं तो यहीं से आप सेकंड लॉ भी लगा सकते हो कि इसकी पावर को माइनस कर दो, minus one minus of minus one by three तो प्लस वन बाई थ्री हो जाएगी, तो ऐसे हो जाएगा। सिंपल है, इसमें आई डोंट थिंक मुझे दोबारा दोबारा समझाने की कोई जरूरत है। ठीक, आइए आगे चलते हैं एग्जाम्पल नंबर फोर पे। सिंप्लीफाई करना है, two a raise to the power half into a raise to the power two by three into six into a raise to the power minus seven by three upon nine a raise to the power minus five by three into a raise to the power three by two. If a की वैल्यू फोर है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आइए इसको सॉल्व किया जाए। तो two into a raise to the power half plus two by three minus seven by three plus five by three minus three by two into six upon nine. ये कई सारे लोगों को समझ में आ चुका होगा, ये वाली चीज कई सारे लोगों को समझ में आ चुकी होगी। मैं कर क्या रहा हूं, एक ही पावर्स को एक साथ ले आ रहा हूं, एक ही सभी पावर्स को एक साथ ले आ रहा हूं। तो this half plus this two by three plus this minus seven by three, तो half plus two by three minus seven by three, ठीक है। उसके बाद minus this minus five by three, तो minus of minus five by three क्या हो जाएगा, plus five by three, minus three by two minus three by two, ऐसे आएगा, ठीक है। एक बार फिर से बताऊंगा मैं ये वाली चीज कि ये वाली चीज आई कैसे। मैंने बेसिकली ए की सभी पावर्स को एक साथ लिख दिया, तो अब जो ए की पावर्स यहां मल्टीप्लिकेशन में है उनको तो ऐड किया, तो half plus two by three plus minus seven by three, तो ये क्या हो जाएगी, ए की power half plus two by three plus minus seven by three, यानी plus sorry minus seven by three minus seven by three, ठीक। अब देखो ये वाली पावर और ये वाली पावर नेगेटिव में होगी क्योंकि डिनोमिनेटर में है, तो minus of minus five by three minus three by two, यही किया मैंने। तो ये क्या होगा, a raise to the power half plus two by three minus seven by three plus five by three minus three by two, this is what I did, ठीक है, बस यही था। तो टू इंटू, चलो पहले ये नंबर्स को एक साथ लिख लेते हैं, two into six upon nine, ठीक है, into a raise to the power half plus two by three minus seven by three plus five by three minus three by, ठीक, थ्री टू ज़ा सिक्स, थ्री थ्री ज़ा नाइन, ये हो गया ना। तो four by three into a raise to the power, अब आपको इसको सॉल्व करना है, तो यहां पर एलसीएम क्या आएगा, सिक्स आएगा एलसीएम, तो टू थ्री ज़ा six three plus three two ज़ा सिक्स टू टू ज़ा फोर माइनस थ्री टू ज़ा सिक्स सेवन टू ज़ा फोर्टीन प्लस थ्री टू ज़ा सिक्स फाइव टू ज़ा टेन माइनस टू थ्री ज़ा सिक्स थ्री थ्री ज़ा नाइन, ठीक है। अब इसको देख लो आप लोग, तो four by three into a raise to the power three plus four, four five six seven, seven plus ten seventeen, seventeen minus this fourteen और नाइन कितना होता है, ट्वेंटी थ्री। चलो आ जाओ इसको कर ही लेते हैं। तो क्या three plus four plus sorry minus fourteen plus ten minus nine कितना आया, माइनस सिक्स आया, माइनस सिक्स बाई सिक्स। तो a raise to the power minus six by six, denominator में भी तो सिक्स है, ये कैंसिल आउट हो जाएगा, तो four by three into a raise to the power minus one, तो क्या हो जाएगा फोर अपॉन थ्री ए, ए की वैल्यू क्या है, ए की वैल्यू फोर है, तो four upon three into four, ये cancel out, one by three is your answer.
Option A is your answer. Getting it everyone? सबको समझ में आ गया? बोलो NISH10 NISH10 निश NISH10। ठीक है सर, राइट। तो इसमें बहुत पेशेंटली आपको सॉल्व करना है। अगर कोई भी हड़बड़ाया इन क्वेश्चंस को सॉल्व करने में तो उसका गया, ठीक है। अगर पेशेंटली सॉल्व किया तो बहुत आराम से हो जाएगा, पेशेंटली अगर नहीं सॉल्व किया तो गया, तो कंफ्यूजिंग भी होगा, फ्रस्ट्रेटिंग भी होगा, सब कुछ होगा। आइए अगले प्रश्न की तरफ। परिणाम परीक्षम प्रस्थानम हो। देखो x raised to the power a into y raised to the power minus b whole raised to the power 3 into x raised to the power 3 into y raised to the power 2 whole raised to the power minus a। कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। हमने बात की थी कि ये वाली पावर इसको भी जाएगी और इसको भी जाएगी, तो अगर मैं इसको और प्यार से ब्रेक कर करके एकदम आपको और समझा समझा के लिखूं तो इसका मतलब क्या हो जाएगा कि x raised to the power a whole raised to the power 3 into y raised to the power minus b whole raised to the power 3. I hope यहां तक तो किसी को कोई दिक्कत है ही नहीं, because we, uh, just studied a law, a into b whole raised to the power n का मतलब a raised to the power n into b raised to the power n, और यहां पर वही हो रहा है, x raised to the power a whole raised to the power 3 का क्या मतलब x raised to the power a whole raised to the power 3, and मतलब ये 3 वाली जो पावर है ये इस पे भी जाएगी और इस पे भी जाएगी, ठीक है। तो x raised to the power a whole raised to the power 3 into y raised to the power minus b into whole raised to the whole raised to the power 3, फिर into x cube whole raised to the power minus a into y square whole raised to the power minus a. Similarly ये जो माइनस a वाली पावर है ये भी इधर भी जाएगी इधर भी जाएगी, यस, ऑलराइट, बढ़िया। नाउ ये दोनों पावर्स आपस में मल्टीप्लाई हो जाएंगी। थर्ड लॉ पढ़ा था हम लोगों ने, ठीक है, कि a raised to the power n whole raised to the power m is equal to what, a raised to the power n into m। Powers आपस में मल्टीप्लाई हो जाएंगी तो ये क्या हो जाएगा, x raised to the power 3a into y raised to the power minus 3b into x raised to the power minus 3a into y raised to the power minus 2a। ठीक, तो क्या अब मैं इसको ऐसे लिख पाऊंगा? देखिए अब मैं इसको कैसे लिखूंगा, मैं लिखूंगा x raised to the power 3a into 1 upon y raised to the power 3b into 1 upon x raised to the power 3a into 1 upon y raised to the power 2a। ये रहा, ठीक है ना। नेगेटिव वाली जितनी भी पावर्स है उनको रेसिप्रोकल में ले आए, जिससे पावर्स आपकी पॉजिटिव में कन्वर्ट हो गई। X raised to the power 3a, x raised to the power 3a यहां से कट गया, ठीक है, बचा क्या, 1 upon y raised to the power 3b into 1 upon y raised to the power 2a। Bases अगर सेम हो, पावर्स अलग अलग हो, बीच में मल्टीप्लाई हो, पावर्स ऐड हो जाएंगी, तो 1 upon y raised to the power 3b plus 2।
One upon y raise to the power three b plus two a. This is your answer. I am sure सबको समझ में आ गया। बोलो निष्ठे निष्ठे निष्ठेन, बोलो निष्ठे निष्ठे निष्ठे। एक बहुत प्यारी सी रिक्वेस्ट मैं आप लोगों से करना चाहता हूं कि अगर आप लोगों ने इस वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो प्लीज लाइक कर दो। देख रहे हो आप लोग, थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड दिखने वाला चैप्टर हम लोग कितनी आसानी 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 से आराम आराम से किए जा रहे हैं, ठीक है। तो बढ़िया लेक्चर चल रहा है, तो आप लोग प्लीज एक बार वीडियो को लाइक कर दो। जितने भी स्टूडेंट्स हैं वो प्लीज एक बार वीडियो को लाइक कर दीजिए, और वीडियो खत्म हो जाने के बाद एक बार कमेंट करके भी जरूर बताइएगा कि आपको आज वाला session कैसा लगा। अभी session खत्म नहीं हुआ है, आई एम जस्ट सेइंग, ठीक। आ जाओ इस वाले क्वेश्चन को देखते हैं। अब देखो, sixth root of a raise to the power four b into x raise to the power six into a raise to the power two by three into x raise to the power minus one whole raise to the power minus b. तो देखो इसको क्या मैं ऐसे लिख सकता हूं, a raise to the power four b into x raise to the power six whole raise to the power one by six, ठीक है। अभी हम लोगों ने पढ़ा था कि ये पूरा का पूरा अगर रेडिकल साइन में यहां पर सिक्स है तो this entire thing raise to the power one और अपॉन सिक्स ये लिख दिया। उसके बाद मैं ये भी लिख सकता हूं a raise to the power two by three whole raise to the power minus b into x raise to the power minus one whole raise to the power minus b. मैं आप लोगों को एक ट्रिक बताता हूं, ठीक है। कई सारे स्टूडेंट्स क्या करेंगे, ये जो छोटी छोटी चीजें हम लोग लिख रहे हैं ना, इन स्टेप्स को स्किप कर देंगे, क्योंकि मेंटली ये सारी कैलकुलेशंस ये लोग कर लेंगे। बहुत सारी चीजें, ठीक है, बहुत सारी चीजें जो हम लोगों ने पिछले तीन चार क्वेश्चंस में भी की, वो कई सारे स्टूडेंट्स स्किप करके मेंटली कैलकुलेट करके फाइनल आंसर तक बहुत जल्दी ले आते हैं, ठीक है। तो उससे एक बार फिर से कह रहा हूं कि आपको डिमोटिवेट होने की जरूरत नहीं है। अगर आप उस लेवल पर पहुंचना चाहते हो, ठीक है, क्योंकि कई सारे स्टूडेंट्स को ये भी लग रहा होगा ना, सर इतना लिखने में तो बहुत सारा टाइम चला जाएगा, सर रफ पेपर मिलता है क्या, वगैरह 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 वगैरह, ठीक है। तो एग्जाम हॉल में रफ पेपर के लिए आपको सिर्फ एक ही शीट मिलती है, तो उसमें आप लोग इतना तोड़ तोड़ के इतना बड़ा बड़ा नहीं लिख सकते, ठीक। इतना तोड़ तोड़ के इतना बड़ा बड़ा अगर आप लोगों ने लिखा तो दो चीजें होंगी, एक तो आपकी रफ शीट जल्दी खत्म हो जाएगी, दूसरा आपका टाइम बहुत ज्यादा इन्वॉल्व हो जाएगा, right. And we can not afford to spend so much time in the exam hall, right. तो आपको इनकी बहुत प्रैक्टिस करनी है। बस जो रिवीजन शेड्यूल हम लोग बनवाते हैं, आप उस रिवीजन शेड्यूल के हिसाब से चलिए और आप इसकी प्रैक्टिस करिए। आप देखिएगा कि थोड़ी सी प्रैक्टिस के बाद you will also be able to solve a lot of things just mentally. आप लोग भी बहुत सारे स्टेप्स को स्किप कर पाओगे लिखने से, और क्योंकि वो सब आप लोग मेंटली सॉल्व करने लग जाओगे, लेकिन उसके लिए आपको प्रैक्टिस तो करनी ही पड़ जाएगी। चलिए तो अब आ जाओ, ये क्या हो जाएगा फिर से, A raised to the power 4b whole raised to the power 1 by 6 into x raised to the power 6 whole raised to the power 1 by 6 into a raised to the power minus 2b by 3 into x raised to the power b, minus 1 into minus b is b, ठीक है। तो अभी क्या हो जाएगा, a raised to the power 4b by 6 into x raised to the power 6 into 1 by 6 into a raised to the power minus 2b by 3 into x raised to the power b।
ये क्या हो जाएगा, टू टू ज़ा फोर, टू थ्री ज़ा सिक्स। तो a raise to the power two b by three into x, ये सिक्स और सिक्स कट गया तो into x into a raise to the power into, या फिर एक काम करें ना, a raise to the power minus two b by three था तो ये क्या हो जाएगा one upon a raise to the power two b by three, ये था ना a raise to the power minus two b by three. Reciprocal में ले आओ तो रेसिप्रोकल में लाने से क्या होगा, a upon one upon a raise to the power two b by three and into x raise to the power b. ठीक, this and this will get cancelled out, हमारे पास बचेगा क्या, x into x raise to the power b, right. ये x की पावर वन, तो x raise to the power one plus b, x raise to the power one plus b. Option A is your answer. I am sure सबको समझ में आ गया। बोलो निष्ठे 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 निष्ठे, ठीक है। तो I am sure आप सब सभी लोगों को ये सारी चीजें एकदम कायदे से क्लियर हो चुकी होंगी। मैं आपको थोड़ा सा होमवर्क देना चाहता हूं, आ, ये आप होमवर्क में कर लीजिएगा एग्जाम्पल सेवन, और ये आप होमवर्क में कर लीजिएगा एग्जाम्पल एट, और उसके बाद एक्सरसाइज वाले क्वेश्चंस हम लोग करेंगे, ठीक है। तो एग्जाम्पल एट और एग्जाम्पल सेवन, ये दो क्वेश्चंस आप लोगों के लिए होमवर्क है। तो मैं आपको फटाफट से बता देता हूं unacademy प्लस का Subscription कैसे लेना है। तो उसके लिए आप unacademy की वेबसाइट पर आओगे, वेबसाइट पर आने के बाद आप लॉगिन करके अपना गोल सेलेक्ट करोगे ca foundation, फिर आप यहां पर Subscription प्लान पर क्लिक करोगे। Subscription प्लान पर क्लिक करने के बाद आपके सामने तीन ऑप्शंस आएंगे, प्लस, आइकॉनिक और सेंटर। जब आप यहां पर गेट प्लस पर क्लिक करोगे तो आपके सामने ये ऑप्शंस आ जाएंगे। यहां पर आप मेरा कोड डालेंगे NISH10 और कर देंगे अप्लाई, तो आपको मैक्सिमम पॉसिबल डिस्काउंट यहां पर मिल जाएगा, राइट। जब आप यहां प्रोसीड टू पे पर क्लिक करोगे तो आपके सामने ऑप्शन आ जाएगा to convert it into a combo subscription, जिसमें ca foundation और इंटरमीडिएट दोनों इंक्लूडेड होता है, तो आप यहां पर ऐड कर सकते हो। और सिर्फ forty four thousand nine hundred and sixty rupees में आपको दो साल की वैलिडिटी के लिए CA foundation as well as CA intermediate मिल जाएगा। Do subscribe to Unacademy Plus and use my code NISH10 to get maximum possible discount. Thank you so much. Take care. Bye-bye.